गुड बॉर्णिंग इस्टुटेंट्स आज इस वीडियो में हम सिट्रस कैंकर रोग का अध्यन करेंगे सबसे पहले तो हम यह जानते हैं कि यह रोग के स्पादक पर उत्पन होता है तो इसका जो परपोशी होता है वो सिट्रस औरेंटी कोलिय नाम का फ्लांट होता है वो सिट्रस की कुछ अन्य जातियां वो उप जातियां ऐसी होती है जिनमें कि यह रोग सिट्रस कैंकर प्रभावित कलता है दूसरी बात देखें होगोल एक वित्रण की ये कहां पाये जाता है यह रोग विश्व के उन सभी छेत्रों में पाये जाता है जहां नीबू पुलके फलों की पैदावार होती है जैसे अपन बात करें भारत की, चीन की, जापान की, जावा की ये सभी ऐसे देखें जहां पर के इस रोग के कारण नीबू वा सिट्रस की जातियों को बहुत जादा हानी होती है लक्षण क्या उत्पन होते हैं सबसे पहले जो इस रोग का प्रभाव होता है वैसे तो समस्त वाइब ये भागों पर होता है पतीयों के निचली सत्य पर सबसे पहले सबसे पहले तो चोटे-चोटे कुछ उपरे हुए गोलाकार जैसे पानी सोब लिया हो इस तरह के पारवासी दपे उत्पन होते पत्यों की निचली सत्य पर सबसे पहले और बाद में ये जो दब्बे होते हैं इसी प्रकार के दब्बे उपरी सते पर भी बन जाते हैं पत्तियों पर उपस्तित ये जो दब्बे होते हैं इनके चारों और एक तेल जैसा पदाल्ग भरा रहता है या फिर एक पीले से रंग का प्रभा मंडल होता है जिसे हैलो भी कहते हैं रोग की शुरुवाती जब वस्ता होती है तो इन धपों का रंग कुछ गहरा हरा होता है लेकिन जैसे जैसे रोग बढ़ता जाता है तो ये ग्रे कलर के ग्रेश वाइट जोते हैं जिसमें हलके बूरे रंग का एक इस पंजी सा पदाल जबरा हुआ रहता है पुराने जो घाव होते हैं वो बिलकुल रफ होते हैं कॉर्क जैसे होते हैं ब्राउन कलर के लपड़ी जैसे और बूरे रंग के नजर आते हैं इन घाव को कैंकर लेसंस या कैंकर छट कहा जाता है अब परिपक को जो टैनिया होते हैं उनमें जो कैंकर छट होते हैं वो पत्तियों के समान ही होते हैं लेकिन जो पुरानी शाखाएं होती हैं उनमें इन कैंकर छटों की आकरती अनियमित होती है जैसे फल होते हैं उनमें भी पत्तियों के समानी ऐसे कैंकल छत बनते हैं लेकिन फर्व सिर्व इतना होता है कि पत्तियों पे जो कैंकल छत होते हैं उनके चारों और पीले रंग का प्रभामंडल या हेलो पाया जाता है जो तेलिये भाग होता है जो चारों होते गल्त को भेर लेकिन इस तरह का कोई भी प्रभा मंदल जो होता है वो फलो में नहीं पाया जाता है और फलो वतनों के जो कैंकर शत होते हैं वो आकार में व्रधी कलते हैं फरस पर एक दूसरे से सनलेट हो जाते हैं और इनके आपस में जुड़ने से अनियमित पपड़ी दार जो छत होते ह चतों का आमाब जो होता है वो परपोशी की जाती के उपर निरपर कलता है पत्तियों पर इनका जो डाइमेटर होता है इनके इंक इंकल चतों का वो एक से छे एमेम यदि फलों की बात करें फलों वर टैनी उपर इनका जो आकार होता है वो एक से दो सेंटीमेटर तक होता ह यह चित्र है जो यह दर्शाता है कि पत्तियों उपर किस तरीके के नीवू की पत्तियों उपर किस तरीके के यह कैंकर छत नजर आते हैं प्ल, दूसर चित्र जो बी चित्र है वो फल का चित्र है कि नीवू के फल के उपर किस तरीके के ब्राउन-ब्राउन टब्बे नजर आते कही वाराण अपन भाजाल से नीवू खरीदने जाते हैं तो हम देखते हैं कि उनको ब्राउन-ब्राउन के बूरे-बूरे तलर के कि उब्रे वे निशान से होते हैं, वो सब सिट्रस कैंकר रोग के कारणी होते हैं और जो तीस्ञ चित्र है, वो उस जीवानु,ullyök panda केंपेस्ट्रस क्राइ का चित्र है, जो इस रोग का रोग कारण है इस वीडियो में इतना ही, थांग यू